Namaskar Dosto, स्वागत है आपका आज के एक नए वीडियो में। तो दोस्तों आपको पता होगा YouTube ने हाल ही में लॉन्च कर दिया अपना एफिलिएटेड प्रोग्राम इंडिया में। तो पहले ये प्रोग्राम इंडिया के बाहर यू एस या अदर कंट्री में अवेलेबल था, पर रिसेंटली YouTube ने भी लॉन्च कर दिया अपना खुद का एफिलिएटेड प्रोग्राम। तो पहले जैसे Amazon का एफिलिएटेड प्रोग्राम आप एक्टिवेट कर पाते हो और वहां पे कोई भी प्रोडक्ट का लिंक अपने YouTube के वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप शेयर करते हो और वहां से अर्निंग का ऑप्शन आपको मिल जाता था। इसके बारे में मेरा ऑलरेडी एक डेडिकेटेड वीडियो है जो आप नीचे डिस्क्रिप्शन के लिंक पे जाके क्लिक करके देख सकते हो। पर ये वैसा नहीं है, यहाँ पे YouTube ने फ्लिपकार्ट और मिंत्रा से खुद टाई अप किया और ये YouTube का खुद का एफिलिएटेड प्रोग्राम है, जहां पे आपको मिल जाता है अपने वीडियो में कोई भी प्रोडक्ट के बारे में अगर बात करते हो तो उस प्रोडक्ट को आप वीडियो में टैग कर पाओगे और अगर आपका व्यूअर्स उस प्रोडक्ट के लिंक के ऊपर क्लिक करके उस प्रोडक्ट को फ्लिपकार्ट या मिंत्रा प्लेटफॉर्म से बाय करता है तो आपको मिल जाता है वहां से कमीशन, जहां से आपको अर्निंग का एक और मौका मिल जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे YouTube का नया लॉन्च किया गया एफिलिएटेड प्रोग्राम मार्केटिंग कैसे आप अपने YouTube चैनल में एक्टिवेट कर पाओगे, कैसे इसको ज्वाइन कर पाओगे और यहाँ पे प्रोडक्ट टैगिंग का सारा प्रोसीड्योर और यहाँ से अर्निंग करने का भी मौका, इसका सारा डिटेल्स मैं स्टेप बाय स्टेप आज की इस वीडियो में आपके साथ डिस्कस करूंगा। तो इस वीडियो को अंत तक देखिए और ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी ही वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं कौस्तव, आप देख रहे हो Techie Bon. So let's start. तो दोस्तों YouTube ने जैसे हाल ही में अपना एफिलिएटेड प्रोग्राम लॉन्च किया है, इसके पहले भी YouTube का स्टोर करके एक ऑप्शन था जहां पे जो पॉपुलर क्रिएटर होते थे जिनका पचास के या सौ के के ऊपर सब्सक्राइबर था, उनका अगर खुद का मर्चेंडाइज या प्रोडक्ट होता था तो स्टोर पे जाके उसको वो बेच पाते थे। तो ये स्टोर अलग सा प्रोग्राम है, इसके बारे में भी ऑलरेडी मेरा एक ट्यूटोरियल वीडियो मेरे YouTube चैनल पे आपको मिल जाएगा, या उस वीडियो का भी लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में आपके साथ ऑलरेडी शेयर कर चुका हूँ, वो भी आप जाके देख सकते हो। पर YouTube स्टोर से ये काफी अलग है क्योंकि स्टोर ऑप्शन में जो भी वेबसाइट का ऑप्शन आपको मिलता था वो इंडिया में उस तरीके से यूज नहीं होता था, तो इसलिए लोग ऑर्डर नहीं कर पाते थे। पर YouTube ने खुद फ्लिपकार्ट और मिंत्रा जैसे जो सारे यूज करते हैं ऑनलाइन शॉपिंग के लिए, उनके साथ टाई अप करके अपना खुद एक एफिलिएटेड प्रोग्राम लॉन्च कर दिया है। तो आज की इस वीडियो में इस प्रोग्राम को कैसे आप ज्वाइन कर पाओगे, कैसे YouTube affiliated program को आप एक्टिवेट कर पाओगे और फ्लिपकार्ट और मिंत्रा के सारे प्रोडक्ट अपने वीडियो को कैसे टैग कर पाओगे और वहां से कैसे कमीशन अर्न करके YouTube से अर्निंग का और एक मौका आप यहाँ पे ऐड कर पाओगे। आज की इस वीडियो में इसका सारा प्रोसीड्योर स्टेप बाय स्टेप एक डिटेल्स ट्यूटोरियल की तरह हम लोग डिस्कस करेंगे। तो इसको हम लोग डेस्कटॉप से भी देख लेंगे और मोबाइल वर्जन से भी देख लेंगे। तो पहले देख लेते हैं डेस्कटॉप से आप कैसे कर पाओगे। तो देखिए, तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे कंप्यूटर के डेस्कटॉप पर। जल्दी से ओपन कर लेते हैं मेरा YouTube और YouTube open होते ही हम लोग सीधे चले जाएंगे अपने YouTube studio option पे। अभी YouTube studio option पे बाएं तरफ जो आपको सारा मेनू का ऑप्शन मिल जाएगा, यहाँ पे स्क्रॉल करके आप नीचे चले आओगे तो यहाँ पे आपको चले जाना है अर्न ऑप्शन पे। तो अर्न ऑप्शन पे आप देखोगे आप किस किस तरह यहाँ से अर्न कर पाओगे उसका सारा ऑप्शन जैसे आपको यहाँ पे मिल जाता है। उस तरीके से ऊपर टैब ऑप्शन पे शॉपिंग या नीचे स्क्रॉल करके आ जाओगे तो यहाँ पर भी आपको शॉपिंग का ऑप्शन मिल जाएगा। Connect your online store to YouTube, connect a store to promote your product like merchandise on your channel. अभी आपको यहाँ पे गेट स्टार्टेड ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे शॉपिंग ऑप्शन का टैब आपके सामने ओपन हो जाएगा और यहाँ पे आप देख सकते हो आपको मिल जाएगा ज्वाइन एफिलिएट प्रोग्राम जो नया लॉन्च हुआ है YouTube में, earn commission and help viewer shop by tagging product. फिर आपको यहाँ पे और एक ऑप्शन मिल जाता है अपने मर्चेंडाइज स्टोर को सेटअप करने का। तो इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपके साथ एक ट्यूटोरियल वीडियो डिस्कस कर चुका हूँ, वो वीडियो आपने नहीं देखा तो उसका लिंक नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप जाके चेक कर सकते हो। तो स्टोर पे आपको मिल जाता है connect a store to promote your product like merchandise on your channel. नीचे आपको मिल जाएगा फाइंड हेल्प का ऑप्शन, कॉन्टैक्ट सपोर्ट और help centre. Contact support option पे जाके इसके बारे में और भी डिटेल्स में जानकारी आप हासिल कर पाओगे और हेल्प सेंटर ऑप्शन पे जाके भी YouTube शॉपिंग या एफिलिएटेड प्रोग्राम या मर्चेंडाइज का सारा डिटेल्स आपको मिल जाएगा। अभी स्टोर ऑप्शन पे अगर आप कनेक्ट करोगे तो जैसे मैंने पहले ही आपको दिखाया था, यहाँ पे आपको मिल जाता है फोर्थ वॉल, शॉपिफाई, स्प्रेडशॉप और स्प्रिंग, ये सारे ऑनलाइन ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म से अपने स्टोर को कनेक्ट करना। तो इसके बारे में ऑलरेडी मैं आपके साथ डिस्कस कर चुका हूँ, जो उस वीडियो में आप देख पाओगे, जिसका लिंक वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मैं शेयर कर चुका हूँ। अभी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कैसे YouTube affiliated program या एफिलिएटेड मार्केटिंग को आप ज्वाइन कर पाओगे या एक्टिवेट कर पाओगे। तो उसके लिए ज्वाइन एफिलिएट प्रोग्राम यहाँ पे नीचे टर्न ऑन ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो आपके सामने एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा, YouTube shopping affiliate program, यहाँ का एक ट्यूटोरियल वीडियो भी आप वॉच कर पाओगे। और नीचे आप देखोगे आपको मिल जाएगा help viewer shop earn money. तो यहाँ पे आपको मिल जाता है access product and promotion from popular brand and find the best commission rate for you, get paid when viewers buy tag products from your videos and shorts, manage affiliated products and get insight in one place. अभी आपको दाहिने तरफ नीचे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने एक टर्म्स एंड कंडीशन का डिटेल्स ओपन हो जाएगा, इसको आप डिटेल्स में पढ़ पाओगे। और नीचे आके I hereby agree and consent to the affiliate program agreement terms, इसको आप टिक करके ऑन करके दाहिने तरफ नीचे फिर से ज्वाइन प्रोग्राम ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो फिर आपका YouTube affiliated marketing program activate हो जाएगा। नीचे आप देखोगे फाइंड हेल्प के अंडर और एक ऑप्शन आ गया है व्यू कॉन्ट्रैक्ट्स का। इस ऑप्शन पे जाके YouTube सेटिंग्स में जो भी एग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट्स आपका यहाँ पे एक्टिवेट है उसका सारा डिटेल्स आ जाएगा। यहाँ पे YouTube shopping affiliated program का टर्म्स या एग्रीमेंट भी आप यहाँ पे चेक कर पाओगे। फिर आप न्यूज पे देखोगे चूज वीडियो का ऑप्शन, तो जैसे अपने वीडियो या शॉर्ट पे आप अपने प्रोडक्ट को जो व्यूअर्स देख के आपका टैगिंग प्रोडक्ट यहाँ पे परचेस कर पाएगा उसको आप डायरेक्ट टैग कर पाओगे, या आपको यहाँ पे मिल जाएगा टाइम स्टैम्प भी यूज करने का option. Now you can highlight products during the video by adding time stamp. अभी चूज वीडियो पे क्लिक करके आपके सामने ओपन हो जाएगा आपके सारे कंटेंट का ऑप्शन। तो अपने वीडियो पे कैसे आप प्रोडक्ट को टैग कर पाओगे उसको देखने से पहले आप फिर से एक बार अर्न ऑप्शन पे चले जाओगे और यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करके देखोगे आपका शॉपिंग टैब भी यहाँ पे एक्टिवेट हो गया है। फिर से शॉपिंग टैब ऑप्शन पे जाके आपको मिल जाएगा यहाँ पे अपने अर्निंग का एनालिटिक्स जो आपको एफिलिएटेड प्रोग्राम से अर्न होगा। तो इस एनालिटिक्स पे आप देख पाओगे revenue last twenty eight days, total sale last twenty eight days, order last twenty eight days और प्रोडक्ट में आपका कितना क्लिक हुआ है जो आप टैग करने वाले हो उसका अकाउंट। यहाँ पे नीचे सी मोर ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने एनालिटिक्स में रेवेन्यू सेक्शन पे देख पाओगे कि और एक नया टैब ऐड हो गया है एफिलिएट प्रोग्राम करके। यहाँ पर भी आपके एफिलिएट प्रोग्राम से सारे अर्निंग का एनालिटिक्स चलाएगा जो आप डिटेल्स में यहाँ से चेक कर पाओगे। और नीचे स्क्रॉल करके आप आ जाओगे तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा टॉप एफिलिएटेड प्रोडक्ट का लिस्ट और टॉप अर्निंग कंटेंट। अभी अपने वीडियो पे कोई भी प्रोडक्ट टैग करने के लिए आप अपने एग्जिस्टिंग वीडियो पे भी कोई भी प्रोडक्ट टैग कर सकते हो, या अब से नया जो भी वीडियो आप अपलोड करने वाले हो YouTube affiliated program join करने के बाद वहां पर भी आप टैग कर पाओगे। तो फिर अपने कंटेंट ऑप्शन पे जाके कोई भी वीडियो या शॉर्ट आप क्लिक करके ओपन कर लोगे। तो मैं यहाँ पे मेरा एक वीडियो सर्च कर लेता हूँ पी एस फाइव के बारे में, जहाँ पे मैंने दिखाया था कि ऑनलाइन अमेजन और फ्लिपकार्ट से कैसे आप पी एस फाइव को परचेस कर पाओगे। तो इस वीडियो को सिलेक्ट करके आप एडिट डिटेल्स ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो वीडियो एडिट करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे मेरे वीडियो पे आप देख सकते हो नीचे बहुत सारे फ्लिपकार्ट का और अमेजन का लिंक मैंने शेयर किया था पी एस फाइव को डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके परचेस करने के लिए। तो अमेजन का सारे लिंक तो एफिलिएटेड है क्योंकि अमेजन में एफिलिएटेड प्रोग्राम अवेलेबल है, पर फ्लिपकार्ट या कोई दूसरे साइट में अभी तक नहीं था। तो अभी जो प्रोडक्ट टैगिंग का ऑप्शन एक्टिवेट हुआ है वहां पे फ्लिपकार्ट और मिंत्रा का प्रोडक्ट भी आप टैग कर पाओगे। तो इस तरीके से अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक ना देके अभी दाहिने तरफ नीचे आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट टैगिंग का ऑप्शन। तो प्रोडक्ट यहाँ पे एडिट ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपने वीडियो पे कोई भी प्रोडक्ट टैग कर पाओगे। तो ऊपर आप देखोगे एक notification for a limited time get extra commission on this product valid until first January two thousand twenty five. नीचे आपको मिल जाएगा एक सर्च बार जहां पे कोई भी प्रोडक्ट का नाम या प्रोडक्ट का लिंक लिख के भी आप सर्च कर पाओगे। बाएं तरफ आपको मिल जाएगा स्टोर का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा कौन से साइट से आप प्रोडक्ट टैग करना चाहते हो वो चूज कर पाओगे। तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा फ्लिपकार्ट और मिंत्रा का वेबसाइट। तो यहाँ से आप अपना स्टोर चूज कर लोगे जिसका प्रोडक्ट आप टैग करना चाहते हो और अप्लाई ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो फिर उस वेबसाइट का सारे प्रोडक्ट का लिस्टिंग बाएं तरफ मिल जाएगा। यहाँ से भी कोई भी प्रोडक्ट को आप टैग कर पाओगे या ऊपर सर्च बार पे आप प्रोडक्ट का नाम या प्रोडक्ट का लिंक लिख के भी सर्च कर पाओगे। तो जैसे इस वीडियो में जो भी प्रोडक्ट मैंने दिखाया उस प्रोडक्ट का नाम लिख के सर्च किया तो बाएं तरफ फ्लिपकार्ट वेबसाइट में उस प्रोडक्ट का सारा लिस्टिंग चलाया और उस प्रोडक्ट का डिटेल्स, प्राइस और यहाँ से कितना कमीशन अर्न कर पाओगे उसका काउंट भी यहाँ पे दिया हुआ है।
अभी इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट को टैग करने के लिए दाहिने तरफ प्लस ऑप्शन पे क्लिक करके आप टैग कर लोगे। तो इस तरीके से आपका टैग किया गया प्रोडक्ट दाहिने तरफ दिखाई देगा। तो ऐसे करके जितना भी प्रोडक्ट आप टैग करना चाहो तो यहाँ पे टैग कर लोगे। प्रोडक्ट को आप बाएं तरफ इक्वल्स टू आइकॉन पे क्लिक करके ऊपर नीचे कर सकते हो सेट करने के लिए, और प्रोडक्ट को आप यहाँ पे ऐड या रिमूव कर पाओगे। दाहिने तरफ मिल जाएगा रिमूव का भी बटन। तो इस तरीके से सारे प्रोडक्ट टैग करने के बाद आप डन ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। फिर आपके सामने और एक पॉपअप विंडो ओपन हो जाएगा प्रोडक्ट टाइम स्टैम्प का। तो यहाँ पे वीडियो के कौन से टाइमिंग में आप प्रोडक्ट को दिखाना चाहते हो अपने व्यूअर्स को, वो भी सेट करने का ऑप्शन आपको मिल जाएगा। Help viewers discover product, add time stamp when product are mentioned and help viewers find them at the right time. अभी दाहिने तरफ नीचे कंटिन्यू ऑप्शन पे क्लिक करके आपके सामने ओपन हो जाएगा अपने वीडियो का टाइम स्टैम्प। बाएं तरफ ऊपर आपको मिल जाएगा जो भी प्रोडक्ट आपने टैग किया है उसका सारा लिस्ट। यहाँ पे ऐड टाइम स्टैम्प का ऑप्शन मिल जाएगा और नीचे वीडियो के टाइमलाइन को आप स्क्रॉल करके सेट कर पाओगे कि कब आप प्रोडक्ट को टैग करने वाले हो किस टाइम पे, और फिर ऐड टाइम स्टैम्प ऑप्शन पे क्लिक करके उस टाइम पे आप प्रोडक्ट को टैग कर लोगे अपने वीडियो के किसी पर्टिकुलर टाइम स्टैम्प पे। इस तरीके से सारे प्रोडक्ट को आप टाइम स्टैम्प करके टैग कर लोगे और फाइनली दाहिने तरफ नीचे फिर से डन ऑप्शन पे क्लिक करके आपके टैग किया गया सारे प्रोडक्ट का टाइम स्टैम्प भी ऐड हो जाएगा जो दाहिने तरफ आप देख पाओगे। अभी फाइनली आपका प्रोडक्ट टैग हो गया है। अभी फाइनली आपको दाहिने तरफ नीचे डन ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो अभी आप देखोगे प्रोडक्ट सेक्शन में जितना प्रोडक्ट आप टैग किए हो उसका काउंट यहाँ पे आ जाएगा। अभी दाहिने तरफ ऊपर सेव ऑप्शन पे क्लिक करके अपने वीडियो पे सारे प्रोडक्ट टैगिंग का आप सेव कर लोगे। अभी आप अपने YouTube चैनल पे चले जाओगे और जिस वीडियो पे आप प्रोडक्ट टैग किए हो उस वीडियो को यहाँ से प्ले कर लोगे। तो अभी जब देखोगे आपका वीडियो यहाँ पे प्ले हो रहा है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा जितना प्रोडक्ट आप टैग किए हो उसका सारा डिटेल्स, जो व्यूअर्स आपका वीडियो देखने के टाइम ये चेक कर पाएगा। और यहाँ से अगर कोई भी प्रोडक्ट किसी को खरीदना है तो उस प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करके डायरेक्ट फ्लिपकार्ट का या मिंत्रा का वेबसाइट विजिट करके उस प्रोडक्ट को यहाँ पे परचेस कर पाएगा और आपको मिल जाएगा उस प्रोडक्ट का कितना कमीशन बनता है उसका कार्ड, जो आप एफिलिएटेड रेवेन्यू सेक्शन पे अलग करके देख पाओगे अपना स्टैटिस्टिक्स। सेम तरीके से जब वीडियो रन होगा, वीडियो के अंदर भी जो टाइम स्टैम्प में आपने प्रोडक्ट को टैग किया, बाएं तरफ नीचे प्रोडक्ट टैग ऑप्शन पे उस प्रोडक्ट का डिटेल्स आ जाएगा। तो यहाँ पे टैग किया गया प्रोडक्ट के दाहिने तरफ ऊपर थ्री डॉट बटन पे क्लिक करके व्यूअर्स को देखने को मिलेगा about product and commission, report listing और डिसमिस का ऑप्शन। तो यहाँ पे प्रोडक्ट के बारे में और कमीशन के बारे में और भी जानकारी मिल जाएगा व्यूअर्स को। और इस प्रोडक्ट टैग के ऊपर क्लिक करके भी उस प्रोडक्ट को फ्लिपकार्ट या मिंत्रा वेबसाइट में जाके व्यूअर्स डायरेक्ट ऑनलाइन परचेस कर पाएगा और यहाँ से भी आपको कमीशन मिलता है। तो दोस्तों अभी हम देख लेंगे डेस्कटॉप के बाद मोबाइल से आप कैसे इस प्रोग्राम को ज्वाइन कर पाओगे वो भी। तो दोस्तों मैं आ चुका हूँ मेरे मोबाइल के मेन स्क्रीन पर। जल्दी से ओपन कर लेंगे YouTube स्टूडियो एप्लीकेशन और एप्लीकेशन ओपन होते ही दाहिने तरफ नीचे आपको अर्न ऑप्शन पे चले जाना है। अर्न ऑप्शन पे नीचे आप देखोगे आपको मिल जाएगा व्हाट्स you are using. तो यहाँ पे सारे अर्निंग का ऑप्शन एक्टिवेटेड है और लास्ट पे आपको मिल जाएगा मोर वेज टू अर्न में शॉपिंग का option, share product across your channel from your own store. इस ऑप्शन पे क्लिक करके आपको यहाँ पे मिल जाएगा share products on your channel from your own store और अदर ब्रांड्स, दो ऑप्शन। एक हो गया ज्वाइन एफिलिएटेड प्रोग्राम जो अभी लॉन्च हुआ है YouTube में, earn commission and help viewer shop by tagging product, और दूसरा है connect your store, share product across your channel from your own store. तो कनेक्ट your store के बारे में मेरा ऑलरेडी एक ट्यूटोरियल वीडियो मैं आपके साथ शेयर कर चुका हूँ, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में वीडियो में दिया हुआ है, आप जाके चेक कर पाओगे। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा फोर्थ वॉल, शॉपिफाई, स्प्रेडशॉप और स्प्रिंग का ई कॉमर्स का प्लेटफॉर्म, जहां पे आप अपना स्टोर यहां पे ऐड कर पाओगे। पर आज की इस वीडियो में हम देखेंगे ज्वाइन एफिलिएटेड प्रोग्राम का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा tag product earn money. With the affiliate program you can help viewers find great products and boost your earning. अभी आपको टर्न ऑन ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, तो आपके सामने एक टर्म्स एंड कंडीशन का एग्रीमेंट चला आएगा जो आप डिटेल्स में पढ़ सकते हो, और नीचे आपको I accept the terms and condition इसको टिक करके दाहिने तरफ नीचे एक्सेप्ट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो फिर आप देख पाओगे ये एफिलिएटेड प्रोग्राम कैसे काम करता है, इसका एक शॉर्ट वीडियो आप चेकआउट कर पाओगे यहाँ पे। फिर नीचे आप देखोगे you are in, now you can start tagging product, choose a published video and explore how the program work, see promotion and commission rates available to you and try tagging a product. अभी नीचे ट्राई it out option पे क्लिक करके आप सीधे चले आओगे अपने कंटेंट या वीडियो या शॉर्ट सेक्शन पे। यहाँ पे एग्जिस्टिंग वीडियो पे आप अपना पसंदीदा प्रोडक्ट टैग कर पाओगे, जो व्यूअर्स आपका वीडियो देखने के टाइम उस प्रोडक्ट को देख के अगर पसंद आए तो वहां से क्लिक करके परचेस कर पाएगा फ्लिपकार्ट या मिंत्रा वेबसाइट से। पर उसके पहले फिर से आप अर्न ऑप्शन पे चले आओगे और यहाँ पे नीचे आप देखोगे आपका शॉपिंग कैटेगरी भी एक्टिवेट हो चुका है। फिर से इस ऑप्शन पे जाके ऊपर आपको मिल जाएगा एनालिटिक्स का ऑप्शन। तो यहाँ पे लास्ट अट्ठाईस डेज का एस्टिमेट रेवेन्यू जो आपका प्रोडक्ट टैग करने के बाद व्यूअर्स अगर क्लिक करके खरीदता है तो उसके कमीशन में जो आपका अर्निंग होता है उसका यहाँ पे एस्टिमेट रेवेन्यू कैलकुलेट आएगा। नीचे आप देखोगे कितना टोटल सेल हुआ है, ऑर्डर कितना प्लेस हुआ है और प्रोडक्ट पे कितना क्लिक हुआ है जो आप टैग करने वाले हो। मतलब आपका YouTube affiliated marketing program यहाँ पे एक्टिवेट हो चुका है। अभी जो डेस्कटॉप पे एक ऑप्शन आप नहीं देखे थे, मोबाइल एप्लीकेशन में एक एक्स्ट्रा ऑप्शन आप यहाँ पे देख पाओगे अभी के लिए कलेक्शन करके। Express yourself with collection and create a new opportunity to discover your favourite product. यहाँ पे क्रिएट कलेक्शन ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा अपना एक शॉपिंग कार्ट या कलेक्शन टैग करने का ऑप्शन। तो उसके लिए अपने कार्ट पे एक कलेक्शन क्रिएट करने के लिए ऊपर आपको एक अपने कलेक्शन का कवर पिक्चर यहाँ पे ऐड कर देना है। तो जैसे मैंने आपको दिखाया था एक वीडियो में मैंने पी एस फाइव परचेज के बारे में बताया था, तो उसका कलेक्शन मैं यहाँ पे टैग कर देता हूँ। तो उसके लिए एक पी एस फाइव का फोटो यहाँ पे मैं ऐड कर लूंगा और फिर सेव ऑप्शन पे ऊपर क्लिक कर दूंगा। तो मेरा कवर पिक्चर यहाँ पे सेट हो गया है। नीचे अभी आपको दे दिया है give your collection a title और description, describe what's in your collection और what you like about this product. तो यहाँ पे आप अपने कलेक्शन का एक टाइटल और डिस्क्रिप्शन दे दोगे और फिर नीचे आपको मिल जाएगा उस कलेक्शन के सारे प्रोडक्ट ऐड करने का ऑप्शन। बट यहाँ पे आप देखोगे प्रोडक्ट्स में you will need at least minimum three products to get started. अभी ऐड ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा अपने सारे प्रोडक्ट यहाँ पे कलेक्शन टैग करने का ऑप्शन। ऊपर आप देखोगे for a limited time get extra commission on this products valid until January one two thousand twenty five. अभी ऊपर आपको मिल जाएगा एक सर्च बार जहां पे कोई भी प्रोडक्ट का लिंक या कोई भी प्रोडक्ट का नाम लिख के आप सर्च कर पाओगे टैगिंग के लिए। फिर नीचे स्टोर ऑप्शन पे क्लिक करके आपको मिल जाएगा कौन से सेलर का प्रोडक्ट आप टैग करने वाले हो, फ्लिपकार्ट या मिंत्रा, वो चूज आप कर लोगे और नीचे अप्लाई ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे। तो जैसे मैंने फ्लिपकार्ट चूज किया तो उसका सारे प्रोडक्ट का लिस्टिंग चलाया है। यहाँ से भी आप कोई भी प्रोडक्ट को टैग कर सकते हो या ऊपर सर्च बार से आप अपना पसंदीदा प्रोडक्ट का नाम लिख के नीचे उसका सारा ऑप्शन चलाएगा। तो यहाँ पे आप देखोगे प्रोडक्ट का पिक्चर, सारा डिटेल, प्राइस और आपको कितना कमीशन अर्न होगा उसका एस्टिमेशन। अभी दाहिने तरफ प्लस बटन पे क्लिक करके उस प्रोडक्ट को आप अपने कलेक्शन में टैग कर लोगे और दाहिने तरफ नीचे डन ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपके कलेक्शन में नीचे आप देखोगे सारे प्रोडक्ट टैग हो गया है। अभी आपको लास्ट में पब्लिश ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। फिर आप देखोगे यहाँ पे शॉपिंग में आपका एक कलेक्शन भी रेडी हो गया है। अभी फिर से इस ऑप्शन पे जाके आप देख पाओगे अपना कलेक्शन और उसमें कवर पिक्चर, कितना प्रोडक्ट टैग हुआ है उसका सारा डिटेल्स। दाहिने तरफ थ्री डॉट बटन पे क्लिक करके आप अपने कलेक्शन को कभी भी एडिट कर पाओगे, किसी के साथ शेयर कर पाओगे। व्यू ऑन YouTube ऑप्शन पे जाके YouTube में भी आप देख पाओगे अपने प्रोडक्ट का कलेक्शन और डिलीट ऑप्शन पे क्लिक करके कलेक्शन कभी भी डिलीट कर पाओगे। और आपको अगर कोई नया कलेक्शन फिर से यहाँ पे ऐड करना है तो नीचे आपको मिल जाएगा क्रिएट कलेक्शन का ऑप्शन। इस ऑप्शन पे क्लिक करके ये प्रोसीड्योर आपको दोबारा रिपीट करना है दूसरा कोई कलेक्शन यहाँ पे सेटअप करने के लिए। अभी हम लोग देखेंगे कोई भी एग्जिस्टिंग वीडियो में कैसे आप मोबाइल एप्लीकेशन से कोई भी प्रोडक्ट टैग कर पाओगे। तो यहाँ से जैसे मैंने ऑलरेडी डेस्कटॉप वर्जन में एक एग्जिस्टिंग वीडियो का प्रोडक्ट टैगिंग दिखाया और एक दूसरे वीडियो में आपको दिखाता हूँ। तो मैंने इस वीडियो में आपके साथ बात किया था स्क्रीन कैप्चर और स्क्रीन रिकॉर्डिंग के बारे में, जहां पे मैंने दिखाया था अपना मोबाइल, लैपटॉप और स्मार्ट टीवी। तो इस वीडियो को ओपन करके मैं प्रोडक्ट टैग कर लूंगा। उसके लिए वीडियो को ओपन करके ऊपर आपको एडिट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो वीडियो का सारा एडिटिंग ऑप्शन यहाँ पे आपके सामने ऑन हो जाएगा। अभी नीचे आप देखोगे लास्ट ऑप्शन टैग प्रोडक्ट, इस ऑप्शन पे जाके आपको मिल जाएगा प्रोडक्ट टैग करने का ऑप्शन। तो यहाँ से फिर से आप अपना पसंदीदा स्टोर सिलेक्ट कर लोगे तो उस स्टोर का सारा प्रोडक्ट का लिस्टिंग आपके पास आ जाएगा। तो इस वीडियो में जो भी मैंने प्रोडक्ट दिखाया था उस प्रोडक्ट को ऊपर मैं सर्च कर लूंगा और यहाँ पे दाहिने तरफ प्लस बटन पे क्लिक करके इस वीडियो में उस प्रोडक्ट को मैं टैग कर लूंगा। अभी बाएं तरफ नीचे व्यू ऑप्शन पे क्लिक करके टैगिंग ठीक तरीके से हुआ कि नहीं वो डिटेल्स मैं देख पाऊंगा। प्रोडक्ट का प्राइस और एस्टिमेटेड कमीशन भी मुझे देखने को मिलेगा। सेम तरीके से और भी प्रोडक्ट मैं यहाँ से टैग कर लूंगा जो इस वीडियो में मैंने आपको दिखाया था। और फाइनली सारा प्रोडक्ट टैगिंग के बाद उसका फाइनल डिटेल्स मैं देख पाऊंगा और फिर दाहिने तरफ नीचे डन ऑप्शन पे क्लिक कर दूंगा। तो यहाँ पे मेरा सारा प्रोडक्ट टैगिंग कंप्लीट हो चुका है। नीचे टैग प्रोडक्ट में कितना प्रोडक्ट मैंने टैग किया है वो आप चेक कर पाओगे। अभी दाहिने तरफ ऊपर सेव ऑप्शन पे क्लिक करके सारे टैगिंग को आप सेव कर लोगे अपने एग्जिस्टिंग वीडियो में। उसके बाद इस वीडियो को आप YouTube पे जब भी आप चलाओगे तो आप वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में आप देखोगे जितना भी प्रोडक्ट आपने टैग किया है उसका सारा डिटेल्स, और वीडियो के मेन फ्रेम में भी बाएं तरफ नीचे व्यू प्रोडक्ट ऑप्शन पे क्लिक करके सारे टैग किया गया प्रोडक्ट का डिटेल्स व्यूअर को दिखेगा। यहाँ पे प्रोडक्ट का पिक्चर, नाम, प्राइस और व्यू ऑप्शन पे क्लिक करके फ्लिपकार्ट या मिंत्रा वेबसाइट में जाके उस प्रोडक्ट को व्यूअर्स यहाँ से डायरेक्ट परचेस कर पाएगा और यहाँ पे जितना भी कमीशन मेंशन किया हुआ है वो आपका अर्निंग होगा। अभी YouTube स्टूडियो के मोबाइल वर्जन में जो आपने कलेक्शन यहाँ पे ऐड किया है अपने YouTube चैनल के डेस्कटॉप वर्जन में स्टोर ऑप्शन पे जाके आप अपना फीचर्ड कलेक्शन यहाँ पे देख पाओगे। क्लिक करके उस कलेक्शन का कवर पिक्चर, सारा डिटेल्स और नीचे सारा टैग किया गया प्रोडक्ट का डिटेल्स भी आपको मिल जाएगा। तो कोई भी व्यूअर्स यहाँ पे क्लिक करके उस प्रोडक्ट को ऑनलाइन परचेज कर पाएगा फ्लिपकार्ट या मिंत्रा वेबसाइट से। सेम तरीके से मोबाइल पे भी अगर आप अपना YouTube चैनल ओपन कर लेते हो तो यहाँ पे स्टोर सेक्शन पे आप देखोगे due to merchandise restriction your store is not displayed to viewers in India. तो स्टोर ऑप्शन यहाँ पे जो आपने कलेक्शन ऐड किया है वो ठीक तरह से इंडिया में अभी लॉन्च नहीं हुआ है। तो जब हो जाएगा तो डेस्कटॉप वर्जन की तरह भी यहाँ पे आप देख पाओगे जो भी कलेक्शन आपने ऐड किया है स्टोर ऑप्शन पे जाके उस कलेक्शन का सारा डिटेल्स व्यूअर देख पाएगा। ऊपर मिल जाएगा उस कलेक्शन का या स्टोर में उसका कवर पिक्चर, नीचे कलेक्शन का सारा डिटेल्स और जो भी प्रोडक्ट आपने टैग किया है उसका भी सारा डिटेल्स व्यूअर को देखने को मिलेगा।
तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने देखा YouTube affiliated program marketing को कैसे आप एक्टिवेट कर पाओगे अपने चैनल पे और इसको ज्वाइन करके अपने व्यूअर्स को तरह तरह का प्रोडक्ट के बारे में बता के या उनको डायरेक्ट फ्लिपकार्ट मिंत्रा का प्रोडक्ट टैगिंग करके आप यहाँ से कमीशन अर्निंग के द्वारा YouTube में अपना अर्निंग भी इंक्रीज कर पाओगे। तो इसका सारा प्रोसीड्योर स्टेप बाय स्टेप मैंने आपके साथ डिटेल्स में डिस्कस किया। तो उम्मीद करता हूँ आपको इस वीडियो से कुछ फायदा हुआ और टेक्नोलॉजी के बारे में आपको कुछ नया सीखने को मिला। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। अगर आप इस चैनल में नए हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा ताकि टेक्नोलॉजी के रिलेटेड ऐसी वीडियो आपको आगे भी मिलती रहे। आप मुझे फेसबुक, इंस्टाग्राम, एक्स हैंडल और मेरा टेलीग्राम तो जरूर ज्वाइन कीजिए एक्सक्लूसिव कोर्सेज के लिए। तो आज के लिए बस इतना ही, दोबारा मिलते हैं किसी नए वीडियो में जहां सीखेंगे टेक्नोलॉजी के बारे में नया कुछ, क्योंकि ज्ञान बांटने से बढ़ता है। आप मुझे कमेंट करके बताओ कि YouTube affiliated program marketing का ये एक्टिवेशन प्रोसीड्योर आपको कैसा लगा, क्योंकि नीचे कमेंट बॉक्स आपके लिए है। तो तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, बाय।